हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगी यदि आपको फॉन्डेंट से व्हील बनाना हो तो कैसे बनाएंगे और सेम टेक्निक को यूज़ करके आप इसको क्ले से भी बना सकते हो और इस व्हील को आप एज ए टॉपर भी यूज़ कर सकते हो। यदि आपके पास केक का ऑर्डर है, क्रीम केक का या फॉन्डेंट केक का, तो आप इसको यूज़ कर सकते हो। और यदि इन टॉपर को आपको स्टोर करना है तो फॉन्डेंट के अंदर आप वन पिंच टाइलोस पाउडर या सीएमसी पाउडर मिला के इस टॉपर को बनाइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए पहले मैं यहाँ पे रेड कलर का मैंने फॉन्डेंट लिया है। फॉन्डेंट को हम अच्छे तरीके से पहले स्मूथ कर लेंगे। उसके अंदर ध्यान रहे हमें कोई क्रैक्स नहीं चाहिए। यदि आपका फॉन्डेंट थोड़ा सा ड्राई हो गया है तो उसके अंदर आप थोड़ी सी शॉर्टनिंग मिला के इसको आप सॉफ्ट कर लेना। अब मैंने एक छोटा सा पीस रेड कलर का लिया है, उसको मैं बेल रही हूँ। और ध्यान रहे मुझे थोड़ा सा इसको मोटा बेलना होगा क्योंकि व्हील थोड़ा सा हमारा मोटा होता है, इसलिए हम थोड़ा सा इसको मोटा बेलेंगे। और बेलते समय यदि आपको ज़रूरत हो कॉर्नफ्लोर की तो आप वो यूज़ कर सकते हो। अब मैं लूँगी दो इंच का कुकी कटर। आपके पास ये ना हो तो छोटी कोई कटोरी हो इस साइज़ की, तो आप उसको इससे कट कर लेना। तो देखिए इस तरीके से हमें दो इंच का सर्कल मिल गया। और इसकी मोटाई की बात करूं तो यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ हाफ इंच की इसकी मोटाई है, तो आपको इतना तो लेना ही है। अब हम लेंगे एक इंच का कुकी कटर और इससे हम इसका सेंटर कट कर लेंगे। तो एक इंच के कुकी कटर से जो बीच का हिस्सा निकलेगा उसकी हमें ज़रूरत नहीं होगी, हमें ज़रूरत होगी आउटर सर्कल की। अब हमें ज़रूरत होगी एक स्केल की, या आप कोई नाइफ़ भी ले सकते हैं। और इस तरीके से हम छोटे छोटे इसके अंदर इंप्रेशन डाल देंगे जिस तरीके के व्हील के अंदर होते हैं। हम इस बात का भी ध्यान रखेंगे जो व्हील की शेप है ना वो ख़राब नहीं होनी चाहिए। तो देखिए इस तरीके से हमने सारा इंप्रेशन बना लिया है। देख रहे हैं कितना प्यारा लग रहा है ये। इस तरीके से फिनिशिंग से आपको इंप्रेशन डालने हैं। तो ये तो तैयार हो गया हमारा आउटर सर्कल। अब हमें इसके अंदर के सर्कल की शेप देनी है, तो वो कैसे देंगे, तो मैं उसके लिए ले रही हूँ येलो कलर का फॉन्डेंट और इसको भी हम बेल लेंगे, लेकिन हमें ये बहुत मोटा नहीं चाहिए, ये थोड़ा पतला इसके अंदर चलेगा। अब एक इंच के कुकी कटर से इसका हम सर्कल काट लेंगे। तो फ्रेंड्स अब जो येलो वाला जो हमने सर्कल लिया है उसके अंदर हमें इंप्रेशन देने हैं जैसे व्हील के अंदर होते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एक जिसे हम कोल्ड ड्रिंक पीते हैं स्ट्रॉ लिया, स्ट्रॉ का छोटा सा पार्ट कर लिया, उसको कट कर लिया। अब इस स्ट्रॉ की हेल्प से हम छोटे छोटे सर्कल बना लेंगे और एक सर्कल के बीच में थोड़ा सा गैप होना चाहिए। तो आप देख पा रहे होंगे इस स्ट्रॉ की हेल्प से जो हमने होल किया है उसमें बहुत अच्छी नीटनेस आई है। और फ्रेंड्स इस वाले काम को ना बड़ी तसल्ली से करने वाला काम है, ये हड़बड़ी में करने वाला काम नहीं है। और जब स्ट्रॉ से हम होल करेंगे तो फॉन्डेंट का जो पीस है वो स्ट्रॉ के अंदर फंस जाएगा, तो किसी आप टूथपिक से उसको निकाल देना। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से मैंने इस सेंटर पार्ट के अंदर अच्छी तरीके से होल कर दिया, फिनिशिंग हमारी कितनी अच्छी आई है। तो अब इससे व्हील कैसे बनेगा वो देख लेते हैं। तो जो हमारा आउटर रिंग था जो रेड कलर से हमने बनाया था उसके अंदर मैंने पानी लगाया ब्रश की हेल्प से। आप चाहो तो आप एडिबल ग्लू भी लगा सकते हो। और अब हम फिट करेंगे इसके अंदर येलो वाले पार्ट को जो हमने जिसके अंदर अभी होल किए हैं। और ध्यान रहे हम फिनिशिंग का ध्यान रखेंगे, जो हमारा टायर है वो पूरी तरीके से उसकी शेप नहीं बिगड़नी चाहिए। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से हमने इसको अच्छे से फिनिशिंग दे दी है।
तो फ्रेंड्स, जब मैंने येलो फॉन्डेंट को रेड वाले फॉन्डेंट के अंदर एडजस्ट किया था तो थोड़े से इसके जो होल थे वो थोड़े से डी शेप हो गए थे। तो उसको मैंने ठीक कैसे किया है, तो मैंने एक ब्रश लिया और उसको फिर से होल के अंदर डाल के उसको मैंने घुमा दिया, तो शेप फिर से उसकी री शेप हो गई है। आप देख रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट हो गया। तो देखिए बन के तैयार हो गया हमारा व्हील। आप चाहो तो इसको क्ले में भी बच्चों को सिखा सकते हो और आप चाहो तो फॉन्डेंट केक के ऊपर भी आप यूज़ कर सकते हो और आप इनको बना के स्टोर भी कर सकते हो। और फ्रेंड्स, इस व्हील के लिए आप कोई भी कलर कॉम्बिनेशन का फॉन्डेंट यूज़ कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं आपसे एक नई रेसिपी के साथ में, तब तक हैप्पी कुकिंग।